नमस्कार दोस्तों, मैं शैलेन्द्र जैन JAN SETU के जन वार्ता कार्यक्रम में आपका स्वागत करता हूं। तो जैसा कि विदित है, 28 मई को भारत की नई लोकसभा का उद्घाटन किया गया। जिस प्रकार सन 2014 में देश को आज़ादी मिली थी, उसी प्रकार सन 2023 में देश को नई लोकसभा भी मिल गई। यह मैं नहीं कह रहा, देश के घटनाक्रम और नेताओं के बयान कह रहे हैं कि देश को 2014 में आज़ादी मिली थी, यानी देश में सभी कुछ विकास 2014 के बाद ही हुआ। बहरहाल 1947 के बाद से अभी तक जितने भी घटनाक्रम हुए उनके बारे में ज़्यादा कुछ कहना अभी उचित नहीं है, परंतु हम सीधे-सीधे 28 मई लोकसभा के उद्घाटन पर आते हैं। जी हाँ दोस्तों, लोकतंत्र के मंदिर में राजदंड की स्थापना के मायने क्या हैं? विभिन्न न्यूज़ चैनलों की माने तो लोकतंत्र के मंदिर के पट खुल गए। सनातन भारतीय संस्कृति के अनुसार मंदिर का उद्घाटन हुआ, यानी लोकतंत्र का नया मंदिर बना। तो लोकतंत्र के मायने भी समझ लेते हैं। जनता का जनता के लिए शासन, तो वहाँ राजदंड के क्या मायने हैं? राजदंड के मायने हैं न्याय। क्या न्याय वास्तव में मिल रहा है? सलोंग जिसे कह रहे हैं बार बार, गृह मंत्री अमित शाह ने बड़े बड़ा चढ़ा कर प्रस्तुत किया कि भारत की लोकसभा में अब राजदंड की स्थापना होगी, सलोंग की स्थापना होगी, जिसका सीधा सा तात्पर्य यह है कि भारत की लोकतंत्र के मंदिर में अब राजदंड आदान प्रदान करा जाएगा जब भी सत्ता हस्तांतरित होगी। तो क्या भारत अब लोकतंत्र से राजतंत्र की ओर बढ़ रहा है? जो राजदंड स्थापित किया उसके मायने तो यही हैं। चलिए स्थापित कर भी दिया, उसको यह प्रचारित किया गया कि नेहरू ने सबसे पहले राजदंड लिया था, तो वह तमिलनाडु की जनता ने नेहरू को उपहार में दिया था अंग्रेजों की गुलामी से मुक्त होने के पश्चात, जो उन्होंने कभी भी लोकसभा में नहीं रखा।
किंवदंतियाँ कितनी ही हैं, झूठी घटनाएँ कितनी भी हैं, परंतु सत्यता सत्यता होती है। और राजदंड का सबसे प्रमुख, सबसे पहला जो नियम है वो है सत्यता, फिर न्याय और फिर धर्म और फिर निष्ठा। यदि देखा जाए तो जैसे ही लोकसभा की उद्घाटन हुआ, लोकसभा का समारोह संपन्न हुआ, तो फिर पहलवानों द्वारा किया जा रहा आंदोलन दमित क्यों किया गया? महिला पहलवानों की पुलिस द्वारा जबरन पिटाई की गई, उन्हें खींचकर गाड़ी में पटका गया, जबकि आरोपित सांसद बृजभूषण सिंह उस समय लोकसभा में अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहे थे, यानी वह वहाँ उपस्थित थे। क्या यह न्याय है? और यदि यह न्याय है, जब भारत के प्रधानमंत्री कहते हैं कि नारी शक्ति है, जब भारत के प्रधानमंत्री उन्हीं पदक वीरों के साथ फोटो खिंचवाते हैं, अपने घर बुलाते हैं और उन्हीं पदक वीरों की जायज मांगों को ठुकराते हैं और यौन उत्पीड़न के आरोपी बृजभूषण शरण सिंह को बचाते हैं, तो क्या संदेश जाता है? संदेश सीधा यही जाता है कि अब हम आंदोलन नहीं सहेंगे, सरकार के खिलाफ किसी भी प्रकार की बयानबाजी हम नहीं सहेंगे, सरकार का जो भी सांसद, मंत्री, विधायक है उसके खिलाफ हम कोई आरोप नहीं सुनेंगे, उन्हें किसी प्रकार का कोई दंड नहीं दिया जाएगा, आंदोलनकारी को ही दंड दिया जाएगा। और जिस धर्म की बात यह सरकार करती है उस धर्म पर भी कहाँ खरा उतर रही है? यदि उस धर्म पर भी खरा उतर जाती तो कम से कम लोगों को न्याय तो मिलता। हम पहलवानों को न्याय नहीं दिलवा पा रहे। मणिपुर पूरा जल रहा है, मणिपुर की जनता पूरी तरह से परेशान हो चुकी है, परंतु प्रधानमंत्री वहाँ कुछ भी नहीं देख रहे, जबकि उन्होंने वहीं चुनावी रैलियों में कहा था कि मणिपुर मेरा राज्य है, मैं स्वयं इसे देखूंगा। अब क्या हुआ प्रधानमंत्री जी, आप क्यों नहीं देख रहे मणिपुर को? निरंतर वहाँ दंगों की आग सुलग रही है, लोग पलायन कर रहे हैं, पर आप केवल इवेंट में मशगूल हैं। आपको विदेश यात्राएं करनी है, आपको लोकसभा का उद्घाटन करना है, आपको फोटो सेशन कराने हैं, तो देश की जनता के सुनेगा कौन? फिर उस राजदंड का क्या महत्व है जो आपने लोकसभा में स्थापित किया है?
क्या कोई इसका उत्तर दे पाएगा? नहीं, क्योंकि सरकार पे जब जब सवाल उठे हैं सरकार के मुखिया मौन रूप धारण कर लेते हैं, उनकी दहाड़ केवल चुनावी रैलियों में सुनाई जाती है। जब भारत के गृह मंत्री राजदंड की व्याख्या कर रहे थे तो उन्हें यह नहीं मालूम कि राजदंड न्याय का सबसे बड़ा प्रतीक होता है, और वही गृह मंत्री चुनावी वादों को जुमला कहते पहले सुने गए हैं। यानी सत्य और न्याय कहीं भी नहीं है, मात्र और मात्र केवल सत्ता की लोलुपता और स्वयं का महिमा मंडन इस देश को बर्बादी की गर्द तक ले जा रहा है और यह चीज स्वयं ऊपर वाला भी देख रहा है। इसीलिए 28 मई के दिन ही जब पहलवानों पर अत्याचार हुआ, महाकाल ने अपना रौद्र रूप दिखा दिया। सप्तऋषि की सातों प्रतिमाएं भर भरा कर गिर गई तूफान में। जिस महाकाल लोक का उद्घाटन स्वयं प्रधानमंत्री ने किया था और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह फूले नहीं समा रहे थे। ग्यारह ग्यारह करोड़ की एक एक मूर्ति पल में धाड़शाही हो गई, यानी भ्रष्टाचार का पूरा नमूना खुल गया। मूर्तियां प्लास्टिक की निकली, घटिया स्टील की निकली। तो भगवान ने तो दिखा दिया कि आप असत्य और झूठ पर यदि अपना महिमा मंडन करवाना चाहते हैं तो वो यही है। धर्म की स्थापना या सनातन धर्म की बार-बार वार्ताएं करने से या भाषण देने से धर्म नहीं बनता। धर्म केवल जनता की सेवा करने से और सच्चाई पर चलने से मिलता है। महाकाल का सीधा संदेश यही गया है और यही होना भी चाहिए। देश यदि वाकई राजतंत्र की ओर जा रहा है, जो दिख रहा है, तो यह देश के लिए बहुत अच्छा संकेत नहीं है। देश को यदि बचा सकते हैं तो वर्तमान सत्ताधीश ही बचा सकते हैं, अपनी शैलियों में सुधार कर कर, क्योंकि विपक्ष भी मौन है और सत्ता पक्ष भी मौन है। कठिनाइयाँ बढ़ती जा रही है और सुनने वाला कोई नहीं। यही है आज की जनवार्ता दोस्तों, नमस्कार।